हेलो स्टुडेंट यूजेज ऑफ डाइमेंशनल एक्वेशन की यह सीरीज नमबर थ्री है जिसमें हम थर्ड यूजेज को स्टडी करेंगे कंजर्वेशन सोरी कंवर्जन ऑफ ए सिस्टम और यूनिट्स इन्टू अनादर किसी एक यूनिट्स से यानिकी करेंगे कोई भी वैल्यू जो हमें गीवन होगी उसको या कोई भी फिजीगल क्वांटिटी या उसकी जो वैल्यू है वह 這麼 को एक है कि जो जो है उसको कंवर्ट कर सकते हम सी जीएस में विदा हैल्प ऑफ लब मेंशनल एकोईशन ओके तो यह जो सीरीज है Он इसकी थर्ड षीह और थर्ड ही इसका वे जैशें प्रिवियंस लेक्चरल में हमने 2nd और 1st को steady किया था अब next हमारे पास है 3rd तो इसको समझते हैं ज्यान से कि dimensional equation का यूज करके हम एक system से दूसरे system में कैसे इसको convert करेंगे okay so consider a physical quantity n1 let us consider physical quantity है को भी physical quantity है इसको हमने क्या नाम दिया इन वन उसकी dimension equation with dimension equation let us consider m power a l power b and t power c okay यह कोई आन वन जो physical quantity है वो उसकी dimension equation ऐसा बता रहे हैं और फंडामेंटल यूनिट इन एसस्टम बी तो उसकी पंडामेंटल जो है let us consider में ले लिए m1 l1 t1 जो कोई भी हमारी physical quantity है उसकी starting में जो हम पंडामेंटल यूनिट लेते हैं m1 l1 t1 माल लेते हैं let us consider and now let us assume another system किसी जो जिस system हम change कर रहे हैं उसकी जो अनादा system है उसमें जो यूनिट है value of the physical quantities n2 तो उसकी value क्या लेते हैं let us consider क्या है n2 okay and the fundamental units this system be m2 l2 t2 okay यानि कि जो system में जिसको हम convert कर रहे हैं जिस अनादर system में उसकी जो dimension equation हम रखेंगे वह क्या रखेंगे m2 l2 और t2 ओके नव अप्लाइंग दा principle of homogeneity तो उसकी अकॉर्डिक क्या होगा भाई physical quantity value n1 और उसकी dimension equation let us consider u1 okay physical quantity क्या थी u1 is equal to n2 u2 तो n1 is equal to u1 u1 को हमने लिखा m1 power a l1 power b and t1 power c यहां पर जो physical quantity होगी उसके dimension equation होगी वह या जाए और n to another unit जो system में change कर रहे हैं वो है n2 is equal to m2 power a l2 power b and t2 power c यहां से यह let us consider mks में है यह mks system है और यह क्या है cgs okay हमें cgs में change करना है इसकी value क्या होगी तो value को किस से शोगी हमने n2 से so n2 is equal to क्या हो जाएगा formula n1 upon this value and this so m1 upon m2 इसकी power b a इसकी power तो power a l1 upon l2 power b and t1 upon t2 power c यह हमारा general formula आ गया इसको apply करना सीखेंगे का example लेगे बस इतना जाना कि नहीं अगर इसको हम change करें हम हमारे पास जो value cgs में है और हमें convert करना है with the help of dimension equation और mks में तो फिर फोर्मॉला क्या होगा बिटा n1 is equal to अब n1 का formula calculate करें तो n1 is equal to क्या होगा बताओ n1 is equal to n2 और यहां क्या जाएगा m2 upon m1 power a just opposite कर दें formula और क्या जाएगा l2 upon l1 power b and t2 upon t1 power c यह formula आ जाएगा इस तरह से यह mks to cgs और यह cgs to mks यह formula किसके लिए है mks to cgs और यह किसके लिए यह formula cgs to mks okay convert करना है एक एक जांपल ले लिए फोर एक्जांपल convert वन न्यूटन इन्टो cgs यूनिट वन न्यूटन हाव मैनी सीजी हाव मैनी वैल्यू आप सी इन तो cgs में उसकी वैल्यू क्या होगी वह हम कंसिडर करते हैं इसी का यूज करते हैं तो फर्स्ट आप हम इस फोर्मुले से इसकी वैल्यू बनाएंगे तो एन वान वेरी गुड होमेंजिनेटी देखो यूवन यूवन मींस इसकी जो फॉर्स है फॉर्स की डामेंशन एक्वेशन एम वन लगा दिया और एम पावर वन एल पावर वन टी माइनस टू यह थी फॉर्स की और एजी इकल टू एंटू टू सीजीस में तो डामेंशन एक्वेशन की पावर तो कोई रहेगी बस इसको चेंज कर दिया यहां अमने लिखा एम टू अल्टू टी तो आप पावर लगाएंगे तो एम पावर वन एल पावर वन टी माइनस टू डामेंशन एक्वेशन सेम है बस यहां पे एम वन और पावर एथी एक ही जगए यहां क्या है one यहां भी one तो power one ओके इन्टू करेक्ड एल्वान अपॉन अपॉन अपोन अपन अप्वावन यहां भी one यहां वन भी one तो बनाई और यहां ती वन अपन टी टू पावर का जाएगा इसलिए विटा माइनस का टू मास है 1 kg में में CGS में क्या रहोение गईव बला नहीं एच पावर 1 कि physicist में कर दो है दित् necesit तो वहीं करेंगे लेकिंद किसमें कर रहा है हमें तो सबको सब्सक्राइब कर देते हैं क्या जाएगा वन केजी को ग्राम में चेंज करें तो वन थाउजन ग्राम आप और वन पावर को शो करते लिए ठीक है यहां पर हमें किसको करना है मीट्र ना करना है सेंटी मीट्र इसमें कितने सेंटी मीट्र को बौलो नहीं क्या अप ONE सेंटी मिट्र भण लगाने क्चानिमेट नहीं है और इमप्से और और भावर निगिटीव तो बन भी हलाएगा और वालो नहीं क्या है अधिए घ्राम से ग्राम इंसल सेंटीमेटर से संटिमेटर कैंसल क्लिए रहा है वैलू इस 1,2,3,4,5 तो यहां पर आगा है 1 multiply 10 to power 5 ओके और यह कि 1 and 2 क्या है 1 Newton is equal to 10 to power 5 डायन तो इस तरह से हम इनकी जो वैलू जाएं mks to cgs convert कर सकते हैं easily ओके एक example आपके लिए करपे करना से मैंसे ही example और मुझे comment करके जरूर बताना कि आपसे वा या नहीं हुआ ठीक है जी और नहीं हुआ तो फिर आपको इसकूल आना है ठीक है कब आना है थास्टे प्राइडे सटरेश तो आपको करना है convert convert 1 Joule 1 Joule into CGS ओके यह आपको सोल करके मझे बताना है कि लिए रहे है चैनल को लाइक जरूर किया करो बहुत लाइक नहीं कर रहे हैं और कमेंड कर दिया करो कि क्वालिटी कैसी आ रही है कमेंड करो लाइक करो शेयर करो और सब्सक्राइब करो आज के लिए इतना है थैंक्यू क्लास